हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Seema Seema ki Diary and blog में आप सबका welcome है। और गर्मियाँ शुरू हो गई हैं। गर्मियों में ठंडा ठंडा अगर मिल्क शेक मिले घर पे तो कितना अच्छा है। सबकी इच्छा होती है कि ठंडा ठंडा एकदम से मिले। देखिए यहाँ पे आज हम लेकर के आए हैं मिल्क शेक आप सबके लिए। बहुत ही टेस्टी बनता है ये। केसर बादाम मिल्क शेक बना है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने से ही एकदम। बहुत ही यम्मी लग रहा है। और अब हम चल रहे हैं इसको बनाने के लिए। यहाँ पे हमने पंद्रह से बीस हाँ अट्ठारह से बीस हो गए या बीस हो, बादाम हमने रात में ही भिगो दिया था और सुबह अब हम इसको निकाल रहे हैं और इसके हम छिलके निकाल लेंगे। आप चाकू से निकालना चाहें या ऐसे ही हाथ से भी निकल जाता है भिगाने के बाद, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और बादाम बिना भिगाए नहीं खाना चाहिए, गर्मियों में तो बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि बहुत गर्म होता है। भिगाने से इसकी थोड़ी सी गर्माहट निकल जाती है और छिलके हम उतार करके ही खाएँगे। बादाम के छिलके नुकसान करते हैं, इसीलिए हम छिलके निकाल करके ही बनाएँगे। आप छिलकों सहित बनाना चाहें तो बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने सारे छिलके निकाल लिए हैं, जितने बादाम थे सबको हमने छील लिया है। छील करके अब हम इसको एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसका अच्छे से हम पेस्ट बनाएँगे। देखिए जार में डाल दिए हैं हम और इसका अच्छे से पेस्ट बनाएँगे। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें दूध, बहुत ज़्यादा भी दूध थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि ज़्यादा डालने पर अच्छे से पीस नहीं जाता है, इसीलिए हम कम ही डालेंगे। कम डाल करके अच्छे से हम इसको पीस लेंगे। और देखिए यहाँ पे हमारा बादाम का पेस्ट अच्छे से बन करके तैयार हो गया। देखिए कितना अच्छा एकदम पेस्ट बना है, बहुत ही अच्छा पेस्ट देखिए बन करके तैयार हो गया है, पीस चुका है। अब हम चल रहे हैं गैस की तरफ। गैस हमने रख गर्म जला लिया है। फिर हम रखें कढ़ाई गर्म होने के लिए, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, फिर उसके बाद डालेंगे दूध। पानी डालने से क्या होता है कि दूध तल में चिपकता नहीं है। फिर हम डालेंगे दूध। दूध हमने यहाँ पे एक लीटर के लगभग लिया है। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, गाय का हो भैंस का हो। यह है कि मलाई उतार करके ही दूध लें, क्योंकि जब मलाई ठंडा होने पे मलाई जम जाती है तो मुँह में टेस्ट अच्छा नहीं लगता, वो दाने दाने से लगते हैं मलाई, इसीलिए हम मलाई उतरा हुआ ही दूध लिए हैं। और यहाँ पे हम थोड़ा सा दूध एकदम नॉर्मल टेम्परेचर का ले लिए हैं, ना गर्म है बहुत ज़्यादा ना ठंडा है, नॉर्मल है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दूध हमने ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर और कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे गुठलियाँ ना पड़े इसमें, क्योंकि गर्म दूध में नहीं डालते हैं कस्टर्ड पाउडर, गर्म दूध में डालने से गुठलियाँ पड़ जाती हैं। और एक चम्मच हम और लेंगे, वो भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है ये बादाम मिल्क शेक। बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। जो बच्चे दूध नहीं पीते हैं वो भी बड़े चाव से पीते हैं। मिल्क शेक बना करके दीजिए तो दिन भर में दो चार बार पियेंगे, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा सबको। और यहाँ पे मेरा दूध लगभग गर्म हो गया है। दूध जो हमने रखा था उबलने के लिए, दूध हमारा गर्म हो चुका है। और अब हम इसको अच्छे से साइड से चलाते हुए चलाते रहेंगे और बहुत ज़्यादा तेज़ गैस नहीं रखनी है। अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच केसर के धागे।
केसर के धागों से कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। अब हम इसमें अच्छे से हम चलाते रहेंगे। देखिए, और फिर इसमें हम डालेंगे जो हमने बादाम का पेस्ट तैयार किया था उसको हम डाल देंगे। डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा दूध हम इसी जार में डाल देंगे। डाल करके उसको भी अच्छे से धुल लेंगे। देखिए कि जिससे जो बादाम का पेस्ट है वो इसमें छूट जाए दूध में और इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे वो भी। और हम फिर चलाते रहेंगे। बहुत ही अच्छा लगता है बादाम मिल्क शेक। और जो कस्टर्ड पाउडर हमने घोल करके रखा था उसको भी हम अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि नीचे बैठ जाता है कस्टर्ड पाउडर। और अच्छे से चला करके फिर हम कढ़ाई में डालेंगे और डालते हुए चलाते जाएंगे, हमको छोड़ना नहीं है, नहीं तो नीचे बैठ जाएगा और गुठलियाँ पड़ जाएंगी इसमें। हम चलाते रहेंगे, गैस एकदम स्लो कर देंगे। बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है कस्टर्ड पाउडर से। कस्टर्ड पाउडर से क्रीमी देखने में लगता है। आप डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें। मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं आप। कस्टर्ड पाउडर से अच्छा सा कलर आ जाता है देखने में। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। दूध भी गाढ़ा हो चुका है अब। एकदम धीरे रखेंगे गैस। यहाँ हम डालेंगे तीन से चार चम्मच होगी मिश्री। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम चीनी इसमें नहीं डाल रहे हैं, मिश्री डाल रहे हैं। देखिए दूध कितना गाढ़ा हो गया है। इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा हमको नहीं करना है, क्योंकि ये ठंडा होने पे और भी गाढ़ा हो जाएगा, इसीलिए बहुत ज़्यादा नहीं गाढ़ा करना है। बहुत ही टेस्टी बनता है ये। बाज़ार में जा कर के पीने से अपना क्या मिलावट रहती है क्या नहीं रहती है, घर पे अपना बनाइए शुद्ध और बहुत ही अच्छा गर्मियों में पीजिए। इसको हम अच्छे से चलाते रहेंगे जिससे कहीं लगने ना पाए। दूध एकदम से गाढ़ा हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने से ही। बहुत ही प्यारा इसका कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है, देखने में भी लग रहा है बहुत अच्छा। हम साइड से भी इसके छुड़ाते रहेंगे। ये देखिए, और फिर अब हमारा दूध ये अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे, जिसमें भी निकालने चाहें हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए देखने से कैसा लग रहा है, अभी इतना पतला लग रहा है, लेकिन ठंडा होने पर ये एकदम से गाढ़ा हो जाएगा। और फिर इसको हम ये देखिए निकाल लिए हैं।
और हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच रोज़ वाटर। आप डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें। और फिर इसको हम ढक करके चार से पाँच घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। अब चार से पाँच घंटे हो गए हैं, अब हम इसको फ्रिज से निकाले हैं। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। पहले कितना पतला लग रहा था, अब देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। आप पतला पीना चाहें तो इसमें थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं, लेकिन हम एकदम गाढ़ा ही रखेंगे। अब इसको हम एक गिलास में निकाल लेंगे। थोड़ा सा हम एक चुटकी डालेंगे हम इसमें इलायची पाउडर। आप इलायची पाउडर डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें। देखिए कितना गाढ़ा एकदम से इसका, कितना क्रीमी, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में ही। और हम यहाँ पे बादाम को काट करके हमने रख लिया था। गार्निश करने के लिए बादाम डालेंगे। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें वो डाल करके गार्निश कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हम बादाम डाल करके और हम इसमें डालेंगे केसर के धागे। देखिए केसर के धागे हम डाल दिए हैं। बहुत ही अच्छा लगता है ये, बहुत ही टेस्टी, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। आप भी ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करिएगा कैसा लगा। देखिए एकदम लगता ही नहीं कि यहाँ घर पे बनाया गया है मिल, ये मिल्क शेक। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी है ये। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.